दोस्तो सुवाकत है आपका IPL 2020 को लेकर यहां पर एक बहुत ही बड़ी खबर जो है वो निकल कर आई है जहां पर IPL 2020 और IPL 2020 के फैंस के लिए बुरी खबर जो है यहां पर निकल कर आ रही है जिसके बारे में दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे तो अगर आप भी IPL के कर रहे हैं IPL 2020 का इंतिजार तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और दोस्तो आप कौनसी टीम को सपोर्ट करते हैं IPL में आप अपनी राय जो है कमेंट टिकर कर कर जरूर दें IPL 2020 की दोस्तो अगर बात करें तो 29 मार्च से ही IPL को सुरू हो जाना चाहिए था लेकिन COVID-19 की वज़े से सबसे पहले इसे 15 अपरेल तक के लिए पोश्टपोन किया गया और उसके बाद आपको बता दे कि यहाँ पर जब तक फर्दर अपडेट निकल कर नहीं आती तब तक सही रहता तो इसके बाद हमें IPL देखने को जो है वो मिल सकता था लेकिन एक बहुत ही बड़ी अपडेट यहाँ पर निकल कर आई है जहां पर आपको बता दे कि सेंट्रल गवर्मेंट ने लॉगडाउन को जो है यहाँ पर दो हफतो के लिए और बढ़ा दिया है जिया द 15 माई से IPL हमें देखने को मिल सकता है लेकिन यह चीज अब बिल्कुल जो है वो कैंसल हो चुकी है जहां पर 17 माई तक के लिए हमें लॉगडाउन भड़ता हुआ नजर आ रहा है आपको बता दे कि कई सारी अपडेट ऐसे कुस दूनों पहले ही निकल कर आई थी कि 15 माई स आई पेल 2020 सुरू होने वाला है लेकिन दोस्तों इस टापिक पर हमने आपको पहले ही जो है वो कन्फरमेशन दे रही थी कि बहुत ही जादा मुस्किल है कि माई में हमें आई पेल जो होता हुआ नजर आए और अब इस चीज की कन्फरमेशन भी जो है वो मिल चुकी है जहा हमें 15 माई से सुरू होना आई पेल 2020 का बिल्कुल जो है वो नामुम्किन है अब देखते हैं कब तक जो है सिचुएशन कंट्रोल होती है और किस तरह जो है बीसिस का यहां पर आई पेल 2020 का आयोजन करती है जैसी दोस्तों फर्दर अपडेट आएगी हम आपको जरूर बता है